देखिए, पंजाब सरकार उस पर अवश्य कार्रवाई करेगी, जो भी चिट्ठी है उसका औपचारिक जवाब दिया जाएगा। देखिए, आम आदमी पार्टी की और तमाम विपक्ष की एक ही रणनीति है कि इस समय देश में जिस प्रकार से केंद्रीय जांच एजेंसियों का मिसयूज़ हो रहा है और राजनैतिक कारणों के चलते एजेंसियों को मुख्य विपक्षी नेता जो हैं उन पर छोड़ा जा रहा है कि कोई भी सबूत या तो ढूंढो या सबूत पैदा करो और विपक्ष के नेताओं को पकड़ पकड़ के जेल में डालो। ये जो एक नीति भारतीय जनता पार्टी की सरकार की चल रही है, जिसके तहत सेंट्रल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज का दुरुपयोग हो रहा है, उस विषय पे हम चर्चा चाहते हैं सदन में। हम चाहते हैं कि पूरा सदन, विपक्ष दल के नेता भी, सत्ताधारी पक्ष के नेता भी, सब लोग इस पे चर्चा करें और जांच एजेंसियों का जो एक कार्यशैली है उस पर विचार विमर्श हो, क्या वो जो कर रही हैं वो उचित कर रही हैं। उदाहरण के तौर पे सीबीआई ने 2014 से आज तक जितने मुकदमे दर्ज करे, यानी कि जब से बीजेपी की सरकार केंद्र में आई तब से लेकर आज तक जितने मुकदमे दर्ज करे उसमें से पिचानवे प्रतिशत मुकदमे, 95% परसेंट ऑफ the total cases विपक्ष के नेताओं के खिलाफ है। ईडी के सारे ने जो मुकदमे होते हैं मुख्य तौर पर वो विपक्ष के नेताओं के खिलाफ है। आप रोज अखबार जब सुबह खोलते हैं तो देखते हैं आज इसके यहाँ रेड हो गई इस विपक्षी नेता पे, आज इस विपक्षी नेता पे रेड हो गई, इसको जेल में डाल दिया, उसको जेल में डाल दिया। तो एजेंसियों का इस्तेमाल कर कर देश के लोकतंत्र की नींव को हिलाने की कोशिश हो रही है कि भारत को विपक्ष मुक्त कर दो, अब कोई विपक्ष ही ना बचे। उस विषय पे हम चर्चा चाहते हैं और चाहेंगे कि सभापति जी सदन में इस विषय पे चर्चा कराएं।